नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। प्राची हिंदी पाठ्य पुस्तक क्लास एट के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर थर्टीन चाहता हूं कविता लेकर आपकी अध्यापिका आपके सामने प्रस्तुत हुई है। बच्चों, आज इस कविता में जो कवि हैं रामावतार त्यागी, वो क्या कहना चाहते हैं, वो अपनी मातृभूमि को अपना सारा कुछ न्यौछावर कर देना चाहते हैं। मन समर्पित तन समर्पित और ये जीवन समर्पित, चाहता हूं देश की धरती तुझे कुछ और भी दूं। तो इस कविता में कवि मातृभूमि को अपना सारा जीवन, अपना सारा कुछ न्यौछावर कर देना चाहते हैं। वे कहते हैं कि मेरा मन भी समर्पित है आपको, मेरा तन मतलब शरीर भी आपको समर्पित है और मेरा जीवन भी आपको समर्पित है, यानी कि मैं अपना मन, शरीर और जीवन आपको समर्पित करना चाहता हूं। मां तुम्हारा ऋण बहुत है, मैं अकिंचन। अकिंचन क्या होता है? दीनहीन इंसान, गरीब इंसान जिसे कहते हैं। तो कवि जो हैं वो कह रहे हैं भारत माता के प्रति अपने समर्पण का भाव प्रकट करते हुए, क्योंकि कवि इतना कुछ समर्पित कर रहे हैं लेकिन फिर भी संतुष्ट नहीं है। वो कहते हैं मां मैं सारा कुछ ही तुम्हारे ऊपर भेंट करना चाहता हूं। तो अब कवि क्या कह रहे हैं कि हे मातृभूमि तुम्हारा ऋण बहुत है, मैं अकिंचन। अब मातृभूमि हमें क्या क्या देती है? अन्न उपजा के देती है ना, हवा देती, पानी देती, तो इस तरह बहुत सारी चीजों का ऋण है। तो हे मातृभूमि, हे मां, मुझ पर तुम्हारा बहुत कर्जा है, पर मैं अकिंचन, पर मैं गरीब हूं, दीनहीन हूं, अर्थात तुम्हारा ऋण चुकाने में मैं असमर्थ हूं। किंतु इतना कर रहा फिर भी निवेदन, किंतु फिर भी इतना कर रहा निवेदन, मैं फिर भी आपसे विनती कर रहा हूं, मैं फिर भी आपसे निवेदन कर रहा हूं। क्या निवेदन कर रहा हूं? थाल में लाऊं सजाकर भाल जब, कि जब भी मैं थाल में, भाल होता है सिर, अपना सिर सजाकर लाऊं, स्वीकार कर लेना, स्वीकार कर लेना, दया कर वह समर्पण, तब मेरी वो भेंट दया करके स्वीकार कर लेना। अर्थात जब मैं आपके लिए अपना बलिदान देने जाऊंगा या अपना बलिदान करूंगा तो उसे मना मत करना, क्योंकि मेरा मन भी, मेरा प्राण भी आपके लिए समर्पित है। रक्त का कण कण समर्पित, गान अर्पित, प्राण अर्पित, यानी कि मेरे जीवन का हर गीत आपको मैं अर्पित करना चाहता हूं, अपने प्राण आपको समर्पित करना चाहता हूं और अपने खून का एक एक कतरा भी आपको समर्पित करना चाहता हूं। चाहता हूं देश की धरती तुझे कुछ और भी दूं, कि मैं इससे भी अधिक आपको कुछ और भी भेंट करना चाहता हूं। मां दो तलवार को लगाओ ना देरी, बांध दो कसकर कमर पर ढाल मेरी। ये देखिए लड़के ने ढाल बांधी हुई है ना, वो क्रॉस, क्रॉस की तरह ये वाला, तो ये बच्चे ने अपनी कमर पर बांध रखी है। तो कवि कह रहे हैं कि हे मातृभूमि, दो तलवार को लगाओ ना देरी, आप देरी मत करो, लाओ इस तलवार को चमका दो, यानी कि आप इस तलवार की जो धार है ना उसे तेज कर दो। बांध दो कसकर कमर पर ढाल मेरी, आप मेरी कमर पर कसकर ढाल बांध दो, वो जो ढाल पीछे बांधी हुई है।
भाल पर मल दो, भाल होता है मस्तक, भाल पर मल दो चरण की धूल थोड़ी, मेरे ललाट पर, मेरे मस्तक पर अपने चरणों की धूल मसल दो, यानी कि धूल का टीका लगा दो। क्यों? क्योंकि कहां जा रहा है कवि? रणभूमि में जा रहा है। तो कह रहा है मेरे मस्तक पर आप विजय का तिलक नहीं लगा, मेरे मेरे मस्तक पर विजय का तिलक नहीं लगा, लेकिन आप अपने चरणों की धूली इस पर मल दो। शीश पर आशीष की छाया घनेरी, यानी कि आप मेरे सिर पर अपने आशीर्वाद की घनी छाया कर दो। स्वप्न अर्पित, प्रश्न अर्पित, आयु का क्षण क्षण समर्पित, चाहता हूं देश की धरती तुझे कुछ और भी दूं। तो कवि कह रहे हैं कि मैं अपने सारे सपने आपके लिए समर्पित करता हूं, सारे प्रश्न आपको समर्पित करता हूं, जो भी मेरी जानने की इच्छा है उसे भी आपके चरणों में मैं समर्पित करता हूं। मेरी आयु का एक एक पल भी मैं आपके चरणों में अर्पित करना चाहता हूं। हे धरती मां, मैं चाहता हूं इससे भी ज्यादा आपके लिए कुछ समर्पित करूं। तोड़ता हूं मोह का बंधन क्षमा दो, गांव मेरे द्वार घर आंगन क्षमा दो। आज सीधे हाथ में तलवार दे दो और बाएं हाथ में ध्वज को थमा दो। अब पहले इतना कर लेते हैं। तो कवि अपने देश के प्रति जो समर्पण भाव प्रकट कर रहा है, कवि कहता है कि तोड़ता हूं मोह का बंधन, कि मैं अपने मोह का बंधन जो देश के प्रति मेरे जो सुख भोग अपने घर परिवार के प्रति, देश के प्रति नहीं, कवि कहता है कि मैं अपने घर परिवार और जो भी मुझे सुख की कामना है, जो मोह बंधन है, उनको तोड़ना चाहता हूं। इसलिए आप लोग मेरे अपने लोग जो हैं वो मुझे क्षमा कर दें। गांव मेरे द्वार घर आंगन क्षमा दो, मेरे गांव घर द्वार आंगन सब मुझे क्षमा दो, मुझे माफ कर दो। आज सीधे हाथ में तलवार दे दो, आज मेरे दाएं हाथ में तलवार दे दो और बाएं हाथ में ध्वज को फहरा दो और मेरे बाएं हाथ में देश का झंडा थमा दो। ये सुमन लो, झंडा क्या होता है? पताका। ये सुमन लो, ये चमन लो, नीड़ का तृण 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 समर्पित, कि ये सुमन लो बगीचे के समान, ये जितना भी कि आप हे मेरे देश की धरती को समर्पित कर रहा है, हे मेरे देश की धरती, ये सुमन लो, तुम मुझसे फूल के समान जीवन के सारे सुख ले लो। ये चमन लो, ये बगीचे के समान जितना भी एरिया, जितना भी भूभाग है वो ले लो। नीड़ का तृण तृण समर्पित, मैं अपने घोंसले का अर्थात अपने यहां पर मैं रहता हूं, अपने आश्रय का एक एक तिनका आपको समर्पित कर रहा हूं। चाहता हूं देश की धरती तुझे कुछ और भी दूं, मैं तुम्हें इससे भी अधिक हे भारत मां कुछ और भी भेंट करना चाहता हूं। तो इस कविता में देश पर बलिदान होने का भाव दिखाई दिया, स्वार्थी ना रहने का भाव दिखाई दिया, त्याग भावना कवि की दिखाई दी। इससे यह भावना जागती है कि भारत के सारे नागरिक त्यागशील बन जाएं, जरा भी स्वार्थी ना हो, भ्रष्टाचार ना करें, समय का सही उपयोग करें और देश सेवा में लगे रहें, क्योंकि देश सेवा सच्ची मानव सेवा है, वो भगवान की पूजा के समान है। ऐसी पवित्र भावना हमारे हर भारतीय में आ जाए। तो देश की धरती को युवकों की जो सद्भावना है या एकता का आचरण है, वो समर्पित हो सकता है। तो देश के विकास के लिए हम सबको मिलकर क्या करना चाहिए? मेहनत करनी चाहिए। देश के विकास के लिए हाथों की शक्ति चाहिए। ओके, नेक्स्ट, समर्पण कविता के क्वेश्चन आंसर डिस्कस करते हैं। पहले बहुविकल्पीय हैं। चाहता हूं कविता के कवि का नाम रामावतार त्यागी। कवि इस कविता में किस पर स्वयं को न्यौछावर कर देना चाहता है? भारत माता पर। कवि किससे तलवार मांग रहा है? अपनी मां से। ओके, मोह का बंधन तोड़ने के बाद अपनी मां से मत लिखिए, आप भारत माता से। एक मिनट, कवि किससे तलवार मांग रहा है? ठीक है, अपनी मां से ही लिखेंगे क्योंकि भारत माता के लिए वो जा रहा है जान समर्पित करने। मोह का बंधन तोड़ने के बाद कवि किससे क्षमा मांगता है? उपरोक्त सभी। ठीक है, चाहता हूं कविता में कवि धरती माता से क्या निवेदन कर रहा है? तो कवि जो है वो धरती माँ से निवेदन कर रहा है कि जब भी थाली में सिर सजाकर लाऊं तो आप उसे स्वीकार कर लेना। चाहता हूं कविता में कवि किन मोह बंधनों को तोड़ना चाहता है? घर गृहस्थी के संसारिक मोह बंधनों को। चाहता हूं कविता में व्यक्त कवि की भावनाओं को सरल शब्दों में लिखना है। तो कवि भारत माता के चरणों में अपना सब कुछ समर्पित करना चाहता है। देश की स्वतंत्रता के लिए तन समर्पित करना चाहता है, मन समर्पित करना चाहता है, स्वप्न, प्रश्न, घर, द्वार, सब कुछ, सारी चीजें लिख लीजिएगा। देश के लिए वो घर गृहस्थी के मोह बंधन भी तोड़ देना चाहता है। चाहता हूं कविता में कवि अपने गांव घर आंगन से क्षमा क्यों मांग रहा है? क्योंकि उनसे मुंह बंधन तोड़कर वो देश की धरती पे अपना सर्वस्व अर्पित करना चाहता है। ठीक है, इसीलिए तो अपनी मां से मांग रहा है वो तलवार कि ताकि भारत माता की मैं सेवा करने जाऊं। चाहता हूं कविता में मातृभूमि पर कवि क्या क्या न्यौछावर करने के लिए तैयार है? गान, अपने गीत, अपने प्राण, रक्त का कन कन, सपने, प्रश्न, आयु का प्रत्येक पल। बाकी आपको यहाँ पर संदर्भ सहित व्याख्या दे दी गई है, उसे आप देख लीजिए, समझ लीजिए। अगर कुछ समझ में ना आए तो कविता की व्याख्या को सुन लीजिएगा। ठीक है बच्चों, तो निम्नलिखित पंक्तियों की संदर्भ सहित व्याख्या जो है वो आपको दे दी गई है। भाषा बोधन, निम्नलिखित शब्दों में सही स्थान पर आपको अनुस्वार लगाना था और अनुनासिक लगाना था, यानी कि चंद्रबिंदु और बिंदु लगाना था। तो जहां जहां भी बिंदु और चंद्रबिंदु लगे हैं वो आपको हमने यहां पर लगाकर पेज पर दे दिए हैं। निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखने थे। घर का लिख के दिया है, गृह, आलय, सदन, उसी तरह धरती का, फिर ध्वज का लिखा है, फिर तलवार का लिखा है, फिर हाथ का लिखा है। ठीक है बच्चों, श्रुति संभिन्नार्थक शब्दों के अर्थ लिखने हैं। तो एक थल क्या होता है? भूमि। थाल होता है एक बर्तन, तृण होता है तिनका, त्राण होता है रक्षा, नीड़ घोंसला, नीर पानी, प्रण प्रतिज्ञा, प्राण जान और आत्मा के लिए कहते हैं। ओके, क्लियर? तो जल्दी मिलते हैं आपको आपके नेक्स्ट चैप्टर 14। और 14 चैप्टर आपका कौन सा है बच्चों अगला? पर निंदा, दूसरों की निंदा, जो कि हमें नहीं करनी चाहिए। बरसाने लाल चतुर्वेदी जी का पाठ है, उसको जल्दी पढ़ेंगे हम। तब तक आप इस चैप्टर को पढ़िए अपने दोस्तों के साथ, अपनी पूरी क्लास के साथ। इस वीडियो का लिंक शेयर जरूर कीजिएगा। Good bye.